नमस्कार मित्रों, स्वागत है आपका यूट्यूब चैनल पे। नो बैन sarkari karmachari भी बोलेगा, कोर्ट ने निलंबन किया खारिज, रैली में जाने पर महिला पर हुई थी कार्रवाई। तो पूरी खबर पहले पढ़ लेते हैं, फिर इस पर बातचीत जरूर करेंगे और अपना आप लोग अपनी राय ज़रूर दिया करिए, क्योंकि आपकी राय बहुत इंपॉर्टेंट है इस चैनल पे। अदालत ने अब यह बात साफ कर दी है कि किसी भी sarkari karmachari को किसी भी बात पर बोलने का, बोलने से रोका नहीं जा सकता है। वह चाहे तो अपनी बात किसी भी माध्यम से कभी भी और कहीं भी रख सकता है, इसके लिए उसे रोका नहीं जा सकता। अभी तक यह माना जाता रहा था कि सरकारी कर्मचारियों को राजनैतिक मामलों और विशेष रूप से वर्तमान दौर में चल रहे सोशल मीडिया में कमेंट लिखने जैसे मामलों पर कार्रवाई से जूझना पड़ता है, जिसके कई मामले देश में आ चुके हैं। ऐसे ही एक मामले पर त्रिपुरा highcourt ने अपने फैसला सुना दिया है। त्रिपुरा highcourt ने बेहद महत्वपूर्ण फैसले में राजनीतिक रैली में शामिल होने और फेस-, फेसबुक पोस्ट लिखने के कारण नौकरी से निलंबित की गई एक महिला कर्मचारी का निलंबन खारिज कर दिया। कोर्ट ने कहा, sarkari karmachari को बोलने की आज़ादी है। लिपिका पॉल नाम की याचिकाकर्ता को उनके रिटायरमेंट से चार दिन पहले ही राज्य मछली पालन विभाग ने दिसंबर 2017 में एक राजनीतिक कार्यक्रम में भाग लेने और फेसबुक पर राजनीतिक पोस्ट लिखने के कारण निलंबित कर दिया था। कोर्ट ने कहा कि Tripura Sikkim civil service conduct rules 1988 के रूल पाँच के तहत प्रतिबंधों का ध्यान में रखते हुए sarkari karmachari को अपने राजनीतिक विचार व्यक्त करने का अधिकार है। मुख्य न्यायाधीश अकील कुरैशी ने कहा, याचिकाकर्ता को एक sarkari karmachari के रूप में बोलने की आज़ादी से अछूता नहीं रखा जा सकता। ये एक मौलिक अधिकार है जिस पर पाबंदी सिर्फ कानून के आधार पर लगाई जा सकती है। आचरण नियमों के नियम, नियम पाँच के उप नियम चार के तहत तय की गई सीमा रेखा को ध्यान में रखते हुए उन्हें अपने विचार रखने और अपने तरीके से जाहिर करने का अधिकार पूर्णतया है। रिटायरमेंट से चार दिन पहले गिरी थी गाज। तो देखिए, एक मामला सामने आया है। अभी तक हमेशा से ये माना जाता रहा है कि जो sarkari karmachari हैं वो किसी भी राजनीतिक पार्टी को खुलकर सपोर्ट ना करें, वो किसी भी प्रकार के कोई कमेंट ना करें, किसी भी राजनीतिक कार्यक्रम में शामिल ना हों। लेकिन इस जो कोर्ट के ऑर्डर के बाद एक बात तो साफ होती है कि sarkari karmachari को भी बोलने का, अपने अधिकार का यूज़ करने का पूरा पूरा हक है। वो चाहे तो किसी पार्टी की रैली में जा सकता है, वो चाहे तो अपने मन पसंदीदा पार्टी को चुन भी सकता है और बोल भी सकता है। लेकिन आप एक बात ध्यान रखिएगा, सरकारी खेल, सरकारी पेंच और सरकारी नियम ऐसे होते हैं जिनको जब तक पूरा ना समझा जाए उनसे नहीं खेलना चाहिए। आप यहाँ पर साफ देख सकते हैं कि एक शब्द दिया हुआ था कि रूल पाँच के तहत प्रतिबंधों को ध्यान में रखते हुए, sarkari karmachari को अपने राजनीतिक विचार व्यक्त करने का अधिकार है। अब जब तक आपको इस प्रतिबंध के बारे में नहीं याद पता होगा कि इस रूल पाँच में क्या लिखा है, तो इसलिए आधा ज्ञान लेकर किसी भी राजनीतिक मुद्दे पर बोलने से बजाय अच्छा है आप अपने राजनीतिक मुद्दे को अपने परिजनों तक रखें, अपने जानने वालों के बीच में रखें, अपने मन में रखें और अपने वोट में रखें। किसी भी पार्टी के पक्ष में या विपक्ष में कोई भी ऐसी जगह जहाँ पर बोलने पर आप किसी भी प्रतिबंध जो नहीं लगा है या क्या है, क्योंकि रूल तो आपको नहीं पता, पूर्णतः आपने किसी नियमावली पढ़ी नहीं है, इसलिए प्रयास करिए। हाँ, अधिकार है, इस ऑर्डर के बाद आपके पास भी अधिकार है, परंतु कोशिश करिए कि इन चीज़ों से बचिए और किसी भी राजनीतिक पार्टी के को लेकर खुले मंच पर ना बोलिए, क्योंकि पता नहीं कब आपके ऊपर गाज गिर जाए और आप कोर्ट में भी प्रूफ ना कर पाए। लास्ट वीडियो देखिए, उसके बहुत बहुत धन्यवाद। अपने कमेंट ज़रूर करिएगा।